आप देखना शुरू कर चुके हैं नियूज लाई दोस्तो प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी ने समाजवादी पाटी के एक सांशत की ऐसी तारिफ कर दी है कि उत्तर प्रदेश की सियासत में भुचाला गया है जिहां बात करें तो पीम मोधी ने क्या कुछ कहा है समाजवाद समाजवादी पाटी के सांशत को कौन सा वो सांशत है जिसको लेकर पीम मोधिन अपने पर्तिक्रिया देश की पूरी जानकार या आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं तो देश ने करते हैं चलिए शुरू करते हैं दोस्तों बात करें तो संभल से समाजवादी पाट पर हमेशा निजाना साथते रहते हैं बता दें कि डॉक्टर सफिक रहमान बर्क इस समय संसद के सबसे बुजूर्ग सांशत हैं डॉक्टर वक्र की उम्र जो है लगबग 93 साल की है दरसल जो है कि बारे में इसलिए बात कर रहे हैं क्योंकि खुद जो है प्रधान मंत्री न संसद का विशेश सत्र बुलाया है और इस दवरान जब प्यम मोदी सदन को शंबोधित कर रहे थे तो उस दवरान उन्होंने डॉक्टर सफिक रहमान बर्क के लिए कुछ ऐसा कहा जो चर्चाओं का विशेश बन गया है प्यम मोदी ने की डॉक्टर बग की तफाई तारि के प्रति ऐसी निष्ठा होनी चाहिए बता दे कि प्यम मोदी द्वारा डॉक्टर बर्क की तारिप किये जाने का एक वीडियो सोसल मेडिया पर भी खुब वाल हो रहा है और शर्चाओं का विशेवान हुआ हुआ है सपा सांसद बर्क सीम योगी को बता चुके हैं दोस्त पिछले दिन समाजवादी पार्टी के सांसद डॉक्टर सफिक और रहावान बर्क ने कहा कि जो यूपी में सर्चाओं में आ गया है दरसल डॉक्टर बर्क ने मुख्यमंत्री योगी आयतनात को अपना दोस्त भी बताया है और सपा सांसद ने कहा था कि सीम योगी मेरे द पिएम मोदी द्वारा बर्क की तारिफ संभल और सियासी गलियारों में चर्चा का भी सहवानी हुई है पाकिस मसले को लेकर अपने राय कमेंट बॉक्स में देजिए धन्यवाद